आज थी बे दिवस्तना युएई प्रवास्य प्रदान मंत्री नरेंद्र बोधी अबुधाबी मा निर्मित पहला हिंदू मंदिर नुँ आप्तिकाले पियम मोधी कर्शेवत गाचन 2018 मा प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी ना अगमंती युएई ना दरेक भारतिय भाव पोर अनिया अनंदीत थी गया चे अबुधाबी ना आज जयद स्टेडियम मा प्रदान मंत्री ना स्वाकत माते कारीकरमनु आयुजन करवाम आवईू सें आ साथे ज जयद स्टेडियम मा भारत मा वस्तार लोको विविद्प संस्कूलती पहरवेश अने टेमनी रहनी-केर दर्शावती परेड़नु आयुजन करवा मावियू छे। इससे बहुत इसका स्थान मैं तो और भी कहूँगा क्योंकि ये सर्वधर्म समागम का एक बन चुका है और ये इतना अद्विती है इसके साथ में कुछ शब्द कहने के लिए हैं भी नहीं हमारा सभग अच्छा है कि हम यहाँ पर इसके दर्शन अभी कर पाए हैं सारी दुन बिए पिए से हिंदू मंदीर अभुधावी का लोकारपन समारो प्राण प्रतिष्ठा महोतसो है और इस महोतसो का बहुत बड़ा एक उत्सा आनंद उमंग भक्तों में शर्द्धालों में हमारे भारतियों में दिख रहा है तो पूरे विश्वसे लोगों को एक बहुत ब जनताया है तो अमरिका, कनेडा, ऑस्ट्रेलिया, New Zealand, England, European countries like France and Africa के देशों से, अरब देशों से, गल्फ कंट्री से, बहुत सारे हरी बक्त, और स्वावाविक्ता से, भारत से तो है ही. I think it's an amazing feeling to be part of this event. Growing up in this country as a kid, always looking forward to a place like this, and now seeing this materialize is an absolute divine feeling. I'd like to thank the local leaders and all the volunteers who have been involved in this to make this possible. It's pretty much a dream come true, and to see here, to see this, you know, live in front of your eyes is mesmerizing. Again, it's exciting. I'm so happy to see the children, the women, and everyone. The excitement around is building up minute by minute, not even day by day. So I'm glad to be a part of this event.